अगर आपकी भी लाइफ में unwanted problems ने घर कर लिया है यानि की गर्ज हो गया है बिमारी आ गई है या आपके शत्रू बहुत हो गए है या आपकी लाइफ में problems जो है ऐसा घर कर चुकी है कि जाने का नाम नहीं ले रही तो आपको पता है कि आपकी हर problem का रास्ता आपकी रसोई से ही निकलता है कहते हैं न जैसे खाओगे अन वैसा होगा मन तो आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि आपने इन problem से कैसे छुटकारा पाना है देखी ये उपाए आपको शनिवार या मंगरलवार किसी भी time करना है आपको करना क्या है आपको एक normal आटा लेना है उसकी रोट रोटी बनाते वक्त आपने इसके उपर जैसे की लिखतेना है कर्स ब्लैक मारकर से लिखना है कर्स और उसके उपर क्रॉस का निशान ऐसे डाल देना है अब तवे को आप गरम कर लो अच्छी तरह और इस रोटी को इतना पकाओ कि वो जल जाए कोईले की तरह हो जाए इस इत्लिक उस्टेट में रोटी को अच्छी तरह से पाउडर के रूप में बना दीजिए और आपके आजबक पास कोई भी गटर नाले है उसमें डाल दीजिए और जो भी लोग हैी जिनके घर के आसपास कोई भी नाला गटर नहीं है तो वह अपने घर के गटर के धकन को उठाकर उसमें डाल दे अगर वो भी अवेलेबल नहीं है तो आप अपने घर के वाश्रूम के पॉट के अंदर वो जो रोटी कोईले की तरह बनाई थी उसको क्रश करके उसमें डाल दे एक दो बाल्टी पानी की डाल दे और 10-15 मिंट वाश्रूम नहीं ज जब रोटी बेलनी है उस वक्त आपने ब्लैक मारकर से प्राब्लम लिखनी है उस पे क्रॉस का निशान लगाना है देन आपने तवे पर गरम गरम तवे पर वो रोटी को इतना सेखने कि वो कोईले की तरह पक जाए अब मेरी भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्र देने के लिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर और लाइक करें और कोई भी प्राब्लम है तो इस नंबर पे आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं जैशी रादे जैगुरू जी किसी ने भी टैरो निम्डरोजी ऐस्ट्रोजी सीखनी है तो अभी इस नंबर पे वर मैंसेज लेकर ड्रॉप कर सकते हैं और मैं फ्री होके आपको कॉल करूंगी जैशी रादे जैगुरू जी गुरू जी गॉड़ ब्लेस यॉड़